पुरिये विद्यार्तियों हम यहां पर बीएस्टी पार्ट शेकंड का पेपर थर्ड इस्ट्रक्चर डिवलप्मेंट एंड रिप्रडॉक्शन ओफ फ्लावरिंग प्लैंट का अध्यान कर रहे थे इस पेपर के अंतरगत हम टाइपस ओव टीश्यू यानि पादप शरीर में पाए जाने वाले उत्तकों के परकार पर चर्चा कर रहे थे हमने पिछले लेसन में यह देखा कि पादप में पाए जाने वाले उत्तक दो परकार के होते हैं 1. मेरिस्ट्leматिक टीश्यू यानि विवाजोत की उत्तक जिसे मुख्यतर पादब का प्रात्मिक शरीर निर्मित होता है 2. पर्मानेट टीश्यू यानि इस्ताई उत्तक जोकि विवाजोत की उत्तकों के बाद में निर्मित होते हैch पर्मानेंट टिशू या इस्ताई उत्तक का वर्गी करण हमने पड़ा है हमने देखा कि पादव श्रीर में ये तीन परकार के इस्ताई उत्तक पाए जाते हैं सिंपल पर्मानेंट टिशू या सरल इस्ताई उत्तक कंप्लेक्स पर्मानेंट टिशू या जटिल इस्ताई उत्तक एवं इस्पेशिल पर्मानेंट टिशू या इस्पेशिल टिशू या सेक्रेटरी टिशू अतार विशिष्ट इस्ताई उत्तक या विशिष्ट उत्तक या दरंतिल उत्तक, पर्मानेंट टीशू के अंतरगत हमने सिंपल पर्मानेंट टीशू के साथ साथ पिछले लेशन में चटिल इस्ताई उत्तक के शरेणी में जाइलम का अध्यन कर लिया था, आज हम जटिल इस्ताई उत्तक की सरेणी में फुलयम का अध्यन करेंगे, जटिल इस्ताई उत्तक की परकरती के बारे में हमने देखा था कि यह हीट्रो परकरती की होती है, इत्रोगेमस होती है अतात्री समांगी होती है केने का अतात्री है कि इनका संगठन सरंसनात्मक एवं कारियात्मक रूप से विविन परकार की कोशिकाउं से निर्वित होता है यहां उलेकनी है कि सरल उत्तक समांगी परकार के होते हैं जबकि जटिल उत्तक वी समांगी परकार के होते हैं कारिये में वह आकर्ती आकार सरंसना में यह भिन भिन परकार की होती है इसलिए भिन भिन परकार की एक ही उत्त्ति की कोशिकाई मिल करके विशिश कारिये का निस्पादन करती है इसलिए इसे हम जटिल उत्तक कहते हैं वो लेकनी है कि जटिल हुतक का फिसली वार जब हमने जायलम का अधियन किया था, तब इसका वर्गी करन हमने किया कि पादप शरीर में दो परकार के जटिल इसलाई हुतक पाए जाते हैं, नमबर एक जायलम या दारु हुतक, नमबर दो फिलोयम या पोस्वा हुतक. जायलम का अध्यान कर लिया फुलेम का अध्यान हम आज अपनी चर्चा में करेंगे लेकिन यह ध्यान रहे कि जायलम और फुलेम को combinedly यानि समलित रूप से seven उत्तक कहते हैं वेस्कुलर टीश्यू कहते हैं यह वेस्कुलर बंडल का निर्मान करते हैं सेविन ये पूल का निर्मान करते हैं और पादब के seven कारिये में यह परियुक्त होते हैं जैसा कि अभी परिभासा में बताया गया कि जटिल उत्तक वी समांगी पर करती को होते हैं लेकिन इनकी घटक को सिखाएं उत्तपति में समान होती है फुलेम जो की दूसरा जटिल इस्ताई उत्तक है ये पुस्वा उत्तक भी जाईलम के समान ही जटिल उत्तक होता है तता इनकी घटक को छिकाएं भी उत्तपति में समान तता कारिये वसरंसना में विन विन होती है पोस्वा या फुलेम को बास्ट या लेप्टॉम उत्तक भी कहते हैं पादप में मुख्य रूप से ये अदो मुखी तता उपरी मुखी यानि डाउनवार्ड एंड अपुवार्ड तरल कार्बनिक पदार्तों का प्रिवहन या सहवहन करने का काये करती है जटिल उत्तक की विभिन कोशिकाओं का उद्ववी जायलम के समान लेकिन आकर्तिवा कारिये में ये विसमांगी परकर्ति के होते हैं तो यहां पर ये ध्यान रखना है कि पादप में जो अदो मुखी और उपरी मुखी ट्रांस्पोर्टेशन है वह कारिये फ्लॉयम के द्वारा समपादित होता है फ्लॉयम या पोस्वा की पादप शरीर में इस्तिती ये पादप शरीर में जायलम से संबंद रेता है अतार्ट जायलम के साथ साथ ये फ्लॉयम भी पाया जाता है अधिकांस पादपो में सेवन पूल में फ्लॉयम बाहर परिरंब की और इस्तित होते हैं अतार पित की और जाइलम अवस्तित होता है और उसके बाहर की और उससे सटा हुआ ये फुलयम जो है वो इस्तित होता है लेकिन यहाँ पर कुछ इस्तितियां भिन्न परकार की भी है कुछ इस्तितियों में ये बाहर तता अंदर दोनों और इस्तित होता है जैसा कि हमने कुक सुलेनेशी आदि में भी देखने को मिलती है बीट्री फॉलय है जब पाये जाता तो उसे अंक्यों मिया इंक्लूट्थ दक्यूंग बहरे मतना अंदर तक हुब उबे फिलोयमी पूल कहते हैं बाई को लेटरल वेस्कुलर बंडल की कंडिशन में ये हमें देखने को मिलता है अन्तेज आरुक पोस्वा तता आंतरिक फिलोयम के रूप में यानि सेवन पूल के अंदर की और जैसे एपोसाइनेसी सोलेनेसी आदी समधी पार्शिक सेवन को मिलती है अंतर्विष्ट फिलोयम या द्विभ फिलोयम इंकलूड़ेड फिलोयम अनियरंतास्य निटा जिनेसी आदी में साधानतेच अमें देखने को मिलती है और यह दित्तव जैलम के 20-20 में फिलोयम समुमें उपस्तित होती है इत्तक की को सिकाएं पादप अंगों क कि अनुदेदिरे अक्स के समानांतर विन्यासित होती हैं जायलम में भी इसी परकार से विवस्ता पाई जाती है फ्लायम की उत्पति प्राक एदा से अत्वा सहवन एदा से होती है और सभी सेवरी पादपों में फ्लायम उपस्तित होता है अवर्थ बिजी मूल में यह अलग पस्कौलर बंडल बनाते हुए पाया जाता है ऐट्लायम की इस्ट्रक्चर अथा फिलायम किन किन कोसी कौंसे बना हुआ होता है फिलम के मुक्त करें करें कि यह चार परकर के मुख्य गटक या तत्व या कोशिकाओं से मिल करके बना हुआ एक जटिल उत्तक होता है जैसा कि आप डाइग्राम में भी देख सकते हैं कि यहां पर यह पेरलल जो कोशिकाओं एक उत्तक का निर्मान करती है इसमें नमबर एक चालनी तत्व दूसरा सेवन कोशिकाओं से चालनी ने लिकाओं के बीच बीच में उससे सट करके इस्तित होती है और यहां पर यह देखा गया है कि इसको हम अलग नहीं कर सकते यह इतनी सटिवी सलग इस्तिति में रहती है कि इसको हम मरसन दूआरा भी अलग नहीं कर सकते तीसरा है फ्लोयम या पोस्वा तन्तू और चोता है फिलोयम मर्दू तक यानि सीव एलिमेंट्स, कम्पेनियन सेल, फिलोयम फाइबर और फिलोयम पेरेन काइमा ये चार मुख्य गटक हैं फिलोयम को निर्मित करने वाले तो हम देखते हैं कि चार अलग-अलग परकार की कोशिका हैं लेकिन ये ध्यान रहे कि ये उत्पति में समान है अब यहां परकारी और सरंसना में ये अलग-अलग दिखाई देते हैं जैसे आप यहां देख सकते हो ये जो है वो चालनी तत्व है यानि नली का जो बनती है वो उत्तक का नाम हम फ्लोयम या बाश्ट उत्तक देते हैं यह परत्म तीन परकार की जो कोशिकाएं आतार्थ चालनी तत्व सहचर कोशिकाएं तता फ्लोयम फाइबर यह पादब शरीर में अक्षिय तंतर का एक्सियल तंतर का निर्मान करती है जबकि फ्लॉयम मर्दू तक अरिये तंतर का रेडियल तंतर का निर्मान करती है प्रात्मिक फ्लॉयम और दिवत्यक फ्लॉयम पहले निर्मित होने वाले फ्लॉयम प्रात्मिक फ्लॉयम और उसके बाद में निर्मित होने वाले फ्लॉयम दिवत्यक फ्लॉय यहाँ पर प्रात्मिक separates आदि पोषवा एवम अनुपोषवा में वीवेदित होते हैं प्रोटोंबल्थeszलय में यह वीवेदित होते हैं आनवर्थ में मीजिज़ी पात्पों में जो जो चालनी शेत्र है वे सूइस्पस्ट नहीं होता है यहां पर हम देखते हैं कि यह जो चालनी नलिकाएं हैं इसके यहां पर इस परकार की जो प्लेट बनती है यह चालनी शेत्र कहलाता है और यहां जिन्मों इस परकार की प्लेट सूइस्पस्ट नहीं होती है निर्मित होत आदी पोस्वा यानि प्रोटो फ्लॉएम जो हो कुछी समय तक सक्रिय रहता है यह चारों परकार की कोशिक आएं जो की फ्लॉएम के मुख के गटक हैं यह इस परकार से विवस्थ दो करके और जटील इस्ताई उत्तक फ्लॉएम का बीविव्श का निर्मान करती है चारुणी तत्व यहां पर हम अध्यन कर रहे हैं और यह दो परकार के तत्वों से मिल करके बनता है यनि चारुनी तत्वاع बनाने वाली दो परकार की स्तरंचने होती है एक को हम कहते हैं चालनी कोशिका शीव सेल और दूशी को हम कहते हैं चालनी नली का शीव ट्यूप्स चालनी कोशिका ये एकक कोशिकाई होती है इन में चालनी पट्टिका नहीं पाई जाती है शीव प्लेट्स नहीं पाई जाती है तता चालन नलीका, ये नलीका कोशिकाओं के एक के उपर एक विवस्तित होने से बनती है, तता चालनी कोशिकाओं दिर्गित वे बेलनाकार होती है, नलीका कोशिकाओं लंबाई में बिन बिन व्यास वाली होती है, जैसे ये दस से सतर म्यू एम तक हो सकती है, आनावर्त विची पातप होती है जैसे यह चौदा सो से अर्टाली सो व्यू एम तक हो सकती है जब कि आवर्थ विजी पात्पों में इनकी लंबाई 500 व्यू एम तक पाई जाती है तो यहां पर व्यास में अधिक बिन्नता नहीं है नलिका कोशिकाओं के लेकिन लंबाई में यह बहुत अधिक बिन्न होती है चालनी पटी का चालनी पटी का चालनी नलिका की वैबिती जिस पर चित्र युक्त चालनी शेत्र होते हैं यानि चलनी बनती है जैसे हम घर में चान चानने के लिए चलनी प्रयोग करते हैं ठीक इसी परकार से चालनी नलिका की बित्ती पर चित्र बनते हैं जिसे च केते हैं और चालनी प टिका कहलाती इस चालनी शेत्रीक्त जो विति होती है उसे हम क्लागि पटिका क्एते है एक सव्यक्त संभियाशी पटिका उसे हम सरल चालनी पटिका तदा एक से अधिक चालनी चेत्रों वाली पटिका को हम संयुक्त चालनी पटिका कहते हैं, यानि पटिका में यदि एक ही छिद्र जो कि नलीका के सम्व्यासिय छिद्र बनता है, तब तो हम इसे सरल चालनी पटिका कहते हैं, सिम्पल शीव प्लेट कहते हैं, जबकि एक से अधिक चालनी शित्र बनाने वाली यानि उसमें एक से अधिक छिद्र हों, उस पट्टीका को हम सन्युक्त चालनी पट्टीका या जॉंट शीव प्लेट कहते हैं? सरल चालनी पटी का अनुपरस्त एवं सयुक्त चालनी पटी का तिरियक होती है चालनी शेत्र चालनी को शिका की वित्ती पर उपस्तित छित्रों के समू को चालनी शेत्र कहते हैं चालनी में ये शेत्र अनुपरस्त पटों पर होते हैं इसके अत्रिक्त पार्सु पटों पर भी चालनी शेतर पाये जाते हैं जिने पार्सु चालनी पट कहते हैं ये कम विक्षित एवं कम व्यासके होते हैं तरुन चालनी कोशिकाएं सजीव एवं केंद्रक युगत होती हैं, परिपक्व चालनी कोशिकाएं जीवित तो होती हैं, किन्तु केंद्रक रहित होती हैं, इनमें बड़ी रिक्तिका के चार और जीवदरवे होता है, तता पटिका के छिद्रों से जीवदरवे तंतु द्व मुटी होती है परन्तु सेलूलोज यूगत होती है और यह यह प्रात्मिक भित्ती होती है पर उन्तु कभी-कभी सलेश्वी परकरती की जो इस्तुलन और निक्षेपन इन में पाया जाता है यहां हम डाइग्राम देखें यह संपून फ्लोयम के मुख्य गटक से यूगत डाइग्राम है यहां पर हम देख सकते हैं शीव ट्यूब और शीव प्लेट यहां अनुपस बित्ती पर सिद्र यूगत शीव प्लेट है यानि चालनी शेत्रों से यूगत यह पट्टिका है यहां पर यह सीव एरियाज इस नलिका में भी हम देख सकते हैं यहां पर यह फ्लोयम फाइबर जो है वो दर्साय गए है और यह एक संयुक्त चालनी पट्टिका का जो है वो काठ दिखाया गया है किस परकार से इसमें चालनी शेत्र नीवित होते हैं यहां पर आप देखें अनुधेरिदी रूप से सवानांत्र में यह अक्सिये तंत्र का निर्मान करते हुई ट्यूफ गGreen काेमा जो है वो यह पर ऐरियल तंत्र का निर्मान करते हुए हम देख सकते हैं तो यहां इन डाइग्राम के वज़े यह देखिए यह पोश्वा तन्तु यानि फुलायम फाइबर के जो है वो चित्र हैं जिसमें कि हम यह शीव एरिया जो है वो बली बांती देख सकते हैं चालनी पट्टिका से संबंद एक कार्गाहिडेट योगी केलोस होता है चालनी कोशिका के कोशिका दर्व में ही इसे संसलिसित एवं विगटित करने वाले एंजाइम भी उपस्तित होते हैं केलोस संयोजकी प्लास्मो डेस्मेटा या कोशिका दर्वे इस्टेंड के चारों और एक आवरण या अच्छद बनाता है वरत एवं जीन चालनी नलिकाओं में केलोस अच्छद मोटा होता जाता है और अंतते चालनी छिद्रों को अवरूत कर देता है जिससे चालनी नलिक पुने सक्री हो जाती है जिन्वा इस प्वंपात्पों में चालनी नलिकाओं नहीं पाई जाती है इसके इस्तान पर चालनी कोशिकाओं पाई जाती है यह अपेक्शाकर्त लंबी वा तिर्ची अनुपरस्त वित्यों वाली होती है वित्ती पर कई छिद्र सभूं मिलते है जिने चालनी शेत्र कहते हैं ऐसे शेत्र पार्शु भीत्यों पर भी पाए जाते हैं परिपक्व चालनी नलिकाओं में जीवदर्वे की प्रीदिय परत में प्रूटेनिय परकर्ति के आउपंग की सलेशमी पदार्थ पाए जाते हैं जो अवपंक पिंड कहलाते हैं ये एकल या सवू में हो सकते हैं अवपंक पिंड तरुन चालने नलिकाओं के समू के रूप में तता परिपक्व तत्वों में ये दारीदार रेशो के रूप में पाए जाते हैं इन्हें P1 प्रोटीन और P2 प्रोटीन कहते हैं ऐसा माना जात रहता है कि यह पी प्रोटीन चालनी तत्वों के छिद्रों को अवरुद करते हैं चालनी तत्वों का कार्य काल यह हम देखें तो एक बीस्ट पत्री पाध्पों में चूंकि दिवत्यक वरद्धी नहीं पाई जाती है अत्या केंदर रही चालनी तत्व जीवन परियंत किरिया सिल रहते हैं दिवत्यक वरद्दी वाले पात्पों में निरंतर नए फलोएं मनते रहते हैं अत्या चालनी तत्वों की सक्रियता एक अत्वा दो वरद्दी कालों तक ही सिमित रहती है चालनी तत्वों के निस्क्रिय होने से पूर्व चालनी पटिका के चारों और केलोस का निक्षिपन होने से चालनी कोशिकाओं का आपस में संपर्क तूट जाता है वह पदार्तों का सहवन रुख जाता है कुछ पातपों में मर्दु उत्व की कोशिकाओं से पर्चूरोद भुद्ध पर्चूरोद भवन भी चालनी निक्षिकाओं में पर्वेस कर जाते हैं आतार्थ अंदर की और अतिवरत दियां जो हैं वो निर्मित ओकर के उन्हें अवरूद कर देती है इन्हें टाइलोसिस क प्रात्मिक फ्लेम और दिवत्यक फ्लेम में क्या अंतर होता है यह हम देखते हैं प्रात्मिक फ्लेम का परिवर्दन प्राक एदा से होता है जबकि दिवत्यक फ्लेम का परिवर्दन सहवन एदा से होता है प्रात्मिक फ्लेम आदी फ्लेम और अनु फ्लेम में विवेदित लंबी एवं संक्री होती है, जबकी दिवत्यक में चालने न लिकाएं, छोटी एवं चोडी यानि अधिक व्याश की होती है, प्राद्मिक फ्लाइम में फ्लाइम रे से फ्लाइम के बाहिये बाग में इस्तित होते हैं जबकि दिवत्यक फ्लाइम में फ्लाइम रे से फ्लाइम के बीतरी बाग में इस्तित फ्लाइम मर्दू तक के साथ व्यवस्तित होते हैं प्रात्मिक फ्लेम में मर्दु तक अल्प विक्सित होता है जबकि सेकंडी फ्लेम या दिवत्यक फ्लेम में मर्दु तक सू विक्सित होता है यहाँ पर प्रात्मिक फ्लेम में दर्ड़क को सिकाएं प्रियाई उपस्तित होती है जबकि दिवत्यक फ्लेम में दरड़क को सिकाएं परियाय उपस्तित होती है प्रात्मिक फ्लेम केवल आक्सिय तंतर का निर्मान करता है जबकि दिवत्यक फ्लेम आक्सिय एवं आरिय तंतर का निर्मान करता है क्योंकि यहां पर मर्दू उत्तक कोशिकाएं सू विक्षित होती है और फ्लाहें मर्दू उत्तक कोशिकाएं अरियत अंतर का निर्मान करती है यहां पर प्रात्मिक फ्लेम में मज़ा किरने नहीं पाई जाती है जबकि दिवत्यक फ्लेम में मज़ा किरने पाई जाती है प्रातमिक फ्लोएम में चालनी छित्रों के चारों और केलॉस जमाव पाया जाता है इसी परकार जो दो टार्माई है चालनी नली का यानि शीव ट्यूप्स और चालनी कोजिका यानि शीव सेल सेल्स इनमें क्या अंतर होता है ये हम देख लेते हैं चालनी नली का मात्र आवर्थ बीजी पात्पों में यानि एंज्योई स्पम में पाई जाती है जबकि चालनी कोशिका आनावर्थ बीजी और टेडोफाइट पात्पों में पाई जाती है चालनी नलिका या कोशिकाएं चालनी तत्वों के एक उपर एक जुड़ने से निर्मित होती है जैसा कि वेसल्स में भी ऐसा देखा गया है और चालनी कोशिकाएं ये एकक कोशिकाएं होती है चालनी शेत्र चालनी तत्वों के सीरों पर इस्तित होते हैं जबकि चालनी कोशिकाओं में चालनी शेत्र पार्शु भित्यों पर इस्तित होते हैं चालनी नलिका में चालनी शेत्र यानि सीव एरिया सूइस्पस्ट होते हैं किलियर होते हैं जबकि चालनी कोशिकाओं में यह सूइस्पस्ट नहीं होते हैं चालनी पट्टिका से संबंद एक कार्बाहिड्रेट योगी केलोस होता है चालनी कोशिका के कोशिकाओं में ही इसे संसलेशित वर विगटित करने वाले एंजाइम भी उपस्तित होते हैं केलोस संयोजकी प्लाज्मो डेसमेटा या कुशिकाओं दरवी इस्टेंड के चारों और एक आवरन या आच्छद बनाता है वरत वजीन पोती चालनी नलिकाओं में केलोस आच्छद मोटा होता जाता है और अंतताय चालनी चिद्रों को अवरूत कर देता है जिससे की चालनी नलिकाओं निस्क्रिय हो जाती है शीत रित्व में केलोस का इस तर मोटा हो जाता है लेकिन बसंद रित्व में ये पतला हो जाता है जिससे की चालनी नलिकाओं पुने सक्रिय हो जाती है जैसा कि हम जानते हैं जिन्मो इस्पंपोदों में चालनी होती हैं विति पर कई सिद्रहां मिलते हैं जिनें चांफनी ऑफ्ल्स इस उसकर कहते हैं ऐसरपार्षों पर पह से यहां पर यह देखा गया कि इस रहां जाएं अपने अंदर की और रेरिद्धिय में युक really है उसको हम टाइलोसिस कहते हैं आज का क्लास वर्क लगू उत्रात्मक परस्न चालनी नंबर एक चालनी शेत्र क्या है शिव एरिया क्या है नंबर दो टाइलोसिस क्या है नंबर तीन फ्लैम में पाए जाने वाले चालनी तत्वों के नाम लिखिए तीन टिपणिया आपके लिए है आप इनको शोट में लिखें एक प्रात्मिक फ्लैम और दिवत्यक फ्लैम में अंतर इस्पस्ट कीजिए नंबर दो चालनी नलीका वा चालनी कोशिका में अंतर इस्पस्ट कीजिए नंबर तीन फ्लैम के मुख्ये गटक पर अपनी टिपणि लिखी है यहां पर हम अपनी बात को यहीं समाप्त करते हैं और फ्लाइम के आगे का पार्ट जो है वो हम इसी माद्यम से आगे डिसकस करेंगे दन्यवाद